सोमवार को सुबह करीब छह बजे सीहोर जिले के बुदनी के मिडघाट रेलवे ट्रैक पर बाघिन के तीन शावक ट्रेन की चपेट में आ गए। इस दुर्घटना में एक शावक की मृत्यु हो गई और दो शावक गंभीर रूप से घायल हो गए। घटना के दौरान वन्य प्राणी चिकित्सकों की टीम घटनास्थल पर पहुंची, लेकिन दोनों घायल शावकों की स्थिति को देखते हुए वहां इलाज संभव नहीं था। दोनों को इलाज के लिए वन्य प्राणी चिकित्सालय भोपाल में तत्काल भर्ती कराना जरूरी था। सीहोर कलेक्टर प्रवीण सिंह ने स्थिति की गंभीरता को देखते हुए भोपाल स्थित रेलवे के वरिष्ठ अधिकारियों से इस संबंध में संपर्क कर बताया कि मिडघाट घटनास्थल से दोनों घायल शावकों को भोपाल लाने के लिए एक डिब्बे की स्पेशल ट्रेन चलाने की जरूरत है। कलेक्टर के अनुरोध पर रेलवे के वरिष्ठ अधिकारियों ने एक डिब्बे की स्पेशल ट्रेन मंगलवार सुबह बुदनी के घटनास्थल मिडघाट तक भेजने का फैसला लिया और कलेक्टर प्रवीण सिंह इस ट्रेन के साथ रवाना हुए। तत्काल दोनों घायल शावकों को ट्रेन से भोपाल लाकर वन विहार के वन्य प्राणी चिकित्सालय में भर्ती किया गया। दोनों घायल शावकों का इलाज अभी चल रहा है। इस पूरे रेस्क्यू में सीनियर डीओएम निरीश कुमार राजपूत, वन मंडल अधिकारी मगन सिंह डाबर, एसडीएम राधेश्याम बघेल सहित राजस्व और वन विभाग की टीम मौजूद रही।